Hey guys, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope यहाँ पे सभी लोग बहुत ही बढ़ी बढ़ी यह रहोगे and सबसे पहली बात मतलब आप सभी को 2030 ने साल की बहुत बहुत चुपकामना है Keep Hustling guys, जो भी आपके ड्रीम से वो सारे 2030 में and yes guys, आज की जो वीडियो है ना बड़ी इंट्रेस्टिंग होने वाले है क्योंकि आज हम Is It Worth का एक नय एपिसोड लेक है Is It Worth वाले एपिसोड हम लोग पहले शूट किया करते थे बड़ वापस 2023 में हम इस सीरीज को स्टार्ट करने वाले and आज हमारे पास जो प्रोड़क्ट है वो बड़ा इंट्रेस्टिंग प्रोजेक्ट है साड़े तीन हजार उपए का एक मिनी प्रोजेक्टर and guys, इस प्रोजेक्टर के अंदर आपको 100 इंच का प्रोजेक्शन देखने मलता है नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing and guys, सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे इसके Quick Unboxing तो guys, कुछ इस तरीके का Box Packaging आपको देखने मलता है and guys, काफी used सा Box Packaging मुझे लगा, यहाँ पर cello tape और उन्होंने श्टिक किया था probably किसे ने return किया होगा, वो ही हमें यहाँ पर deliver हुआ है and guys, box के अंदर है वो actual projector आपको देखने मलता है and guys, initial first impressions बहुत ही ज़्यादा lightweight है and बहुत ही compact form factor में आपको देखने मलता है उसी के साथ इसका power charging cord and फिर यहाँ पर आपको देखने मलता है उसका remote control and finally, एक user manual तो guys, सबसे पहले यहाँ पर मैंने इसे power on किया and एक चीज़ यहाँ पर आप notice कर सकते हो guys, इसका sound काफी loud आपको सुनने मलता है and guys, यह जो loud sound है यह इसके built-in fan का है उसके अलवा का this build completely polycarbonate के आपको देखने मलता है yellow and grey color के theme में आपको यह projector देखने मिलेगा उपर की तरफ यहाँ पर उन्हें ने जिंक के branding प्रोवाइड किये and उसके side में आपको power on button देखने मलता है left hand side पर यहाँ पर 3.5 mm का jack, EV in, power in आपको देखने मलता है right hand side पर यहाँ पर आपको full size HDMI port and USB type A port देखने मलता है and PG की तरफ एक IR receiver, remote की help से आप इसे operate कर सकते हो and यहाँ पर आगी की तरफ आपको वो actual projection lens, उसके नीचे की तरफ एक speaker देखने मलता है and उसके नीचे की तरफ आपको heat dissipation fan देखने मलता है so guys build quality वाला part काफी basic से आपको देखने मलता है but obvious guys यह एक budget projector है and guys काफी lightweight है, roughly 250 grams का इसका total weight निकल के आता है and yes यहाँ पर एक drawback भी है, tripod, mount उन्होंने यहाँ पर projector की नीचे की तरफ provide नहीं किया and बात करेंगे इसके projection lens को लेके so यहाँ पर आगे की तरफ आपको actual projection lens देखने मलता है जो manually यहाँ पर focus होता है and उपर की तरफ यहाँ पर उन्होंने focus puller भी provide किया उसे rotate करते हैं, यहाँ पर आप focus को adjust कर सकते हो and company claim करते है, यह projector 100 inch तक यहाँ पर project करता है practically guys, यहाँ पर हमने जब इसे test किया तो 60 inch का projection यहाँ पर decent brightness प्रोवाइड कर रहा था and इसका जो native resolution है वो निकल किया आता है सिफ और सिफ 360p का, जी हाँ guys आपने सही सुना, काफी कम resolution आपको देखने मलता है and supported resolution है 1080p, बट जब ही हमने projection किया था यहाँ पर 1080p जैसा कुछ भी projection visible नहीं हो रहा था 480p जैसा ही projection मुझे महसूस हुआ and guys इसका जो projection screen है उस पर pixel वाला part है काफी easily आप देख सकते हो and guys brightness वाला part बहुत ही जादा important होता है एक projector में so यहाँ पर आपको 1000 finded lumens का total brightness देखने मलता है and guys यहाँ पर ना सारे lights turn off करने के बाद भी मुझे इसका brightness इतना बढ़िया नहीं लगा and अगर गलती से you know night lamp वगरा भी चालू रहेगा and आप सोच रहो इस projector को use करने के लिए तो उस case में भी आपको projection clearly नहीं दिखेगा and जैसे आप projector को power on करते हो नहीं यहाँ पर सबसे पहले आपको zinc के branding देखने मलते है and यहाँ पर source selection आ चुका है and यहाँ पर home screen के उपर है आपको music हो गए videos हो गए settings के options देखने मलते है so in all guys यह कोई smart projector तो नहीं है तो यहाँ पर कुछ basic menu ही आपको देखने मलता है and fire tv stick का projection आप देख सकते हो यहाँ पर decent निकल के आता है literally जो text वाला part है जो fire tv sticks में मतलब OTT platforms या पर different application में जो text है वो भी यहाँ पर रीड नहीं कर सकते है but जबी भी content watching की बात आती है तो यहाँ पर decently आप content को watch कर सकते हो and guys अगर कोई action sequence होगा ना तो वो भी है ना clearly आपको देखने नहीं मिलेगा मतलब आप बोलोगी यह rewind कर दे exactly क्या हुआ मुझे नहीं पता चला कि guys अगर आप शारुक खन का picture देख रहे हो तो आपको लगेगा है रिदिक रोशन इंदर क्या कर रहे है इतना इतना okay okay projection है इतना clear projection नहीं है in shot मुझे यह बताना है उसके अलबा guys जो OTT platforms वाला बाट था ना वो काफी smoothly यहाँ पर work कर रहा था Netflix हो गया प्राइम वीडियोज हो गया उसके उपर काफी बढ़िया तरीक से आप content को watch कर सकते हो सिफ projection आपको इतना clear visible नहीं होगा plus guys यहाँ पर हमने YouTube को भी turn on किया था and YouTube भी यहाँ पर decently work करता है यहाँ पर आप 1080p at 60fps का content YouTube पर watch कर सकते हो and guys उसके अलबागा यहाँ पर Fire TV Stick के जो other features है उनने भी आप काफी easily यहाँ पर use कर सकते हो and yes guys जब भी आप content watch कर रहे हो ना इसके अंदर आपको built-in speaker देखने मलता है 3 watts का so यहाँ पर मैं एक sample video footage प्ले करूँगा जिसमें आप सुन सकते हो इसके sound quality को so guys अब तक जितना आपने video देखा ना यह projector इतना बढ़िया तरीके से perform नहीं करता है but guys यहाँ पर जो settings वाला पार्ट है वो काफी interesting उनने प्रोएड किया मतला hand projectors में भी आपको ऐसे settings देखने नहीं मिलता है additionally यहाँ पर उन्होंने sound settings भी प्रोएड किया है जहाँ पर आप different sound profiles आपके हिसाब से select कर सकते हो जैसे कि music हो गया या फिर movie so guys यह जो settings होता है वो आपको hand projectors में भी देखने नहीं मिलता है मतलब recently मैंने zebronics के projector के unboxing की थी वहाँ पर आपको picture settings देखने नहीं मिलते है सारे options प्रवाइड किया है फोर इस्टेज 3 हो गया 16 इस्टो 9 हो गया zoom in zoom out भी कर सकते हो so guys setting वाला part काफ़ी interesting आपको देखने मलता है customizations बढ़ी है बट practically किसी काम का नहीं है उसके अलबागा यहाँ पर हमने externally laptop इसके साथ कने किया था है HDMI laptop का projection बहुत ही बढ़ी है तरीके से हो रहा था बिना किसी लाग के बट वही बात है नहीं जब भी प्रेजेंटेशन सो गयारा कर रहे हो तो text को ही आप यहां पर रीट नहीं कर सकते हैं so guys in all 3,000 रुपे की price में अगर आप मुझसे पूछों के is it worth और is it not तो भाई definitely it is not at all worth क्योंकि projection वाला पार्ट ही इतना बढ़िया निकल के नहीं आता है and 3,000-3,600 इसके pricing अना fluctuate होती रहती है under 4,000 आपको यह प्रेजेक्टर मिल जाएगा मिरको लगते है अंदर का प्रेजेक्टर जो में प्रेजेक्टिन लेंस है वो भी भार निकल के आएगा so guys साड़े 3,000 इससे बढ़िया guys मैंने एक्जाक्टो प्रेजेक्टर के अन्बोक्सिंग वीडियो शूट की थी आपको चाहिए तो लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएगी but मैं suggest नहीं करूँगा उसके अलावा guys जो referral projectors है वो जो products है वो आपको view product वाले टाब में मिल जाएगे so उसे जरूँ चेक आउट कीजे वहां से आप उन्हें purchase भी कर सकते हो अगर आपको वीडियो पसंद आगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजे और ऐसे ही tech related unboxing के लिए प्लीज सब्स्राइब कीजे हमेरे चैनल को और दोस्तों और एक बड़न बात प्लीज मेरे facebook page और instagram page भी लाइक कीजे तो दोस्तों मिलते अगरे वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद